मोदी सरकार के दोबारा सत्ता में आने के बाद अयोध्या में राम मंदिर निर्माण का मामला एक बार फिर गर्मा रहा है। इसी बीच शुक्रवार को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अयोध्या के दौरे पर पहुंचे हैं। यहां उन्होंने भगवान राम की कोदंड प्रतिमा का अनावरण किया। भगवान राम की ये प्रतिमा की कीमत से लेकर मूर्ति में इस्तेमाल हुई धातु की हर चीज बेहद ही खास है। सात फुट ऊंची भगवान राम की ये प्रतिमा कर्नाटक में बनवाई गई है। सबसे खास बात तो ये है कि इस प्रतिमा को टीक वुड से बनवाया गया है। राज्य सरकार द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार भगवान श्री राम की ये मूर्ति लकड़ी के एक पीस से तैयार की गई है। भगवान श्री राम की ये प्रतिमा कोदंड धनुष धारण किए हुए नजर आती है। भगवान राम के धनुष को कोदंड के नाम से जाना जाता है। मान्यता के अनुसार जब श्री राम माता सीता की खोज के लिए दक्षिण भारत पहुंचे थे तो वनवासी रूप में उनके हाथ में उनका धनुष कोदंड ही था। दक्षिण भारत में भगवान राम के कोदंड स्वरूप की पूजा की जाती है। बंगलुरु के कावेरी म्यूजियम में रखी इस मूर्ति को अयोध्या के म्यूजियम में रखने के लिए 35 लाख रुपए में खरीदा गया है। कहा जाता है कि कोदंड वो धनुष है जिससे राम ने रावण का वध किया था।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.